पूर्वोत्तर में आए भूकमप में करीब साथ लोगों के मारे जाने और 80 लोगों के गायल होनी की खबर है माना जा रहा है भूकमप का केंद्र मनिपूर जिले के तमिंग लॉंग में था राज्य में राहत और बचाव का कारे पूरे जोन उपर है भूकंप बाद लोगों को सहायता पहुंचाने के मकसद से प्रधानमंत्री स्वयम हालात पर नज़र रखे हुए है मनिपुर में सभी स्कूल एक हफते के लिए बंद किये गए बांगला देश में भी भूकंप के जटके महसूस किये गए पंजाब में पठानकोट एरबेस पर सगहन तलाशी अभियान जारी है केंद्रिय मंत्री अरुन जेटली ने कहा है कि सुरक्षाबल आतंक वादियों को देश के महत्तुपुन ठिकाने से दूर रखने में कामियाब रहे पठानकोट एरबेस पर आतंकी हमले में शहीद कैपटन फठे सिंग का पंजाब के गुरुदासपुर में अंतिम संसकार किया गया कैपटन फठे सिंग ने कॉमनवेल्ट केम्स में गोल्ड मेडल जीता था कैपटन फठे सिंग की बेची ने पिता को कंधा दिया और पुश्प चक्र रख शुरधान जुली दी एक तरफ पठानकोट में जहां आतंकीयों को मार गिराने के लिए ओपरेशन जारी है वही आतंकी हमले में शहीद हुए लेटिनेंट कर्नल निरंजन इखुमार का पार्थिव शरीर पैंगलूर उलाया गया उनके पार्थिव शरीर को B.E.L. ग्राउन में अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया है हजारों की संख्या में लोग नम आँखों से शहीद लेटिनेंट कर्नल को अंतिम विदाई देने पहुँच रहे हैं अंतिम संसकार उनके केरल स्थित पैत्र गाउं में कल किया जाएगा प्रथान मंत्री के निर्देश पर उत्तर पूरुक शेत्र विकास मामलों के मंत्री भूकम के बाद के ताजा हालात का जायजा लेने के लिए मनिपूर पहुचे इस दौरान अस्पताल में उन्होंने घायलों से मुलाकात की केंद्रिय मंत्री ने राज्य सरकार को स्थिती से निपटने के लिए हर संभव मदद देने का वायदा करते हुए कहा कि केंद्र सरकार की एजिनसियां स्थिती पर पूरी नजर रख रही है केंद्रिय मंत्री डॉक्टर जीतेंद्र सिंग और गृह राजय मंत्री किरन रीजीजु ने मनिपूर के मुख्य मंत्री इबोबी सिंग और अन्य अधिकारियों के साथ बैठक कर हालात की समीक्षा की बैठक के बाद इबोबी सिंग ने कहा कि केंदर सरकार ने राजी प्रिशासन को हर संभव मदद मुहया कराने का भरोसा दिलाया है उच्चितम नियालयद्वारा नियुक्त लोणा समिती ने देश में क्रिकेट प्रिशासन को दुरुस्त करने के लिए प्रारूप पेश किया बी-सी-सी-ाई और आई-पि-ल के लिए अलग-अलग निदेशक मंजलों की सिफारिश की और बी-सी-सी-ाई को भी सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतरगत लाने को कहा जमुकश्मीर के लदाक शेत्र में हिम्स खलन से लदाक स्काउट्स की चार सैनिक मारे गए रक्षा प्रवक्ता ने बताया कि गश्ती दल कल शाम चार बच कर तीस मिनट लदाक में दक्शुनी हिमनत पर एक हिम्स खलन की चपेट में आ गया हिम्स खलन के फोरण बाद राहत अभियान चलाया गया लेकिन सैनिको को बचाया नहीं चा सका मुंबई शेयर बाजार का सूच कांक तीन महीने की सबसे बड़ी गिरावट 537 अंक लुड़क कर 26,000 के आंकडे से नीचे पहुचा निफ्टी भी चीन की आर्थिक मंदी और खाडी से पैदा हुए वैश्विक तनाओ के बीच 172 अंक गिरा राश्ट्रपती प्रणाव मुखर जी ने नए मुख्य सूचना आयुक्त राधा कृष्ण माथूर को पद और गोपनियता की शपदिलाई इस मौके पर उप्राश्ट्रपती हामिदन सारी और प्रधन मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे प्रधन मंत्री नरेंद्र मोदी के नित्रुत वाली चैन समिती ने 16 दिसंबर को पूर्व रक्षा सचिव आरके माथूर का चैन नए CIC के लिए किया था पूरा कैडर के सिवा निवृत आयस अधिकारी 62 वर्षिय माथूर को 28 मई 2013 को दो वर्ष के लिए रक्षा सचिव बनाया गया था CIC के तौर पर उनका कारेकाल तीन वर्षों का होगा भारतिय कम्योनिस्ट पार्टी के पूरू महा सचिव एबी बर्धन का आज दिल्ली के निगम बोध घाट पर अंतिम संसकार किया गया इसे पहले बर्धन को पार्टी मुख्याले में उपराश्ट पती हामिदन सारी, संचार मंत्री रवी शंकर प्रसाद, CPI पार्टी नेता समेथ कई लोगों ने शुरुधांजली दी केंद्री दूर संचार मंत्री रवी शंकर प्रसाद ने एबी बर्धन के निधन को राजनीती के लिए आप पूरणी एक शती बताया दिल्ली में प्रदूशन को कम करने के लिए लागू किये गए और इवन पॉर्मूले की आज सोमवार को असली परिक्षा हुई दिल्ली में यात्रियों को किसी भी तरह की असुमिधा से बचाने के लिए मैट्रों ने किये थे पुखता इंतजाम वहीं दिल्ली में यातायात नेमों का पालन ना करने वाले सैंक्डों लोगों का काटा गया चालान इरान द्वारा साओधी अरब पर क्षेत्र में तनाव पैदा करने का आरोप लगाने के बाद खाड़ी क्षेत्र में तनाव बढ़ा, बहरीन के भी साओधी अरब की तरहा इरान के साथ राजनाईक संबंध तनाव पूर्ण हुए इरान और साओधी अरब के भी साओधी अरब द्वारा प्रख्याश्वियानेता अलनिम्र को फांसी की सजा दिये जाने से सम्मद बिगडे इराक के तिक्रिश शेहर के पास एक सैने शिविर पर हुए आत्मधाती हमले में 12 लोग मारे गए हैं इसके अलावा 20 लोग जखमी हुए हैं मारे जाने वालों में ज्यादा तर पुलिस फोर्स के नए रंगरूट थे खबर है कि इसलामिक स्टेट के पांच आत्मधाती हमलावरों ने शिविर के पश्चिमी दर्वाजे पर बमों से हमला किया रमादी शहर पर इराकी सेना का कबजा होने के बाद इसलामिक स्टेट ने हमले तेज कर दिये हैं जहां इराकी सेना का शिविर है वहाँ पहले अमेरीकी सेना का कैम्प स्पेचर हुआ करता था आस्ट्रिलिया ने भारत के खिलाव पहले तीन एक दिवसियां तराश्ट्र मैचों के लिए आज घोशित अपनी 13 सदस्य टीम में अधिक से अधिक तेज गेंदबाजों को रखा है और स्पिनर नाथन लियोन और आल राउंडर शेन वाटसन को इसमें जगा नहीं दी है चैन समिती का मानना है कि पर्थ, मेलबन और सिडनी की पिछें तेज गेंदबाजों के लिए मददगार होंगी और इसके लिए पांच मैचों की श्रंखला के कम से कम पहले तीन मैचों में स्विरन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी चैन करताओं ने बाए हाथ के तेज गेंदबाज, जोयल पैरिस और स्कॉट बॉलिंट की रूप में दो नए चेहरे टीम में जोड़े हैं